हेलो दोस्तों, आज मेरे पास बनने के लिए एक itel मोबाइल जिसमें प्रॉब्लम ये हो रहा है कि कस्टमर का कहना है कि जब टावर के पास रहते हैं तो इसमें नेटवर्क आता है, जब दूर चले जाते हैं तो नेटवर्क नहीं रहता है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा है। चलिए हम पहले एक बार सिम लगा के चेक कर लेते हैं। इसमें इसमें बैटरी नहीं है तो हम पावर सप्लाई से कनेक्ट करके इसको ऑन कर लेते हैं। सेट हमारा ऑन हो गया। इसको काट दे रहे हैं। ये देखिए नेटवर्क खोज रहा है। इंतज़ार करते हैं कुछ टाइम तक। ये देखिए बिल्कुल भी नेटवर्क नहीं आ रहा है, आपातकालीन आ रहा है। तो चलिए मोबाइल को खोल ले रहे हैं। हमने मोबाइल को खोल लिया। उसके बाद मल्टीमीटर से इसको चेक करते हैं, इसके सप्लाई में कोई दिक्कत तो नहीं आ रहा है एंटीना में। तो एक बार हम इसका जीआर ले लेंगे, ये कंटिन्यूटी रेंज पर। चलिए जीआर ले लेते हैं। ये देखिए जीआर तो सही आ रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। दूसरा वाला भी जीआर सही आ रहा है। यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि सप्लाई तो बराबर हो रहा है या नहीं। सप्लाई तो सब कुछ ठीक दिखा रहा है, फिर भी ये दिक्कत है। तो इसका टीना हम खोल लेंगे। ये टीना हमारा खुल चुका है, वो भी एकदम फ्रेश। एक काम करते हैं, पहले हम इसको चेक करने के लिए इस पर एक जंपर वायर कनेक्ट कर देंगे, क्योंकि बार बार मोबाइल को पैक करना पड़ेगा, इसलिए ये हमारा जंपर वायर लग गया। उसके बाद में इसका जो क्रिस्टल है उस पर हम हीट करेंगे। इस पर थोड़ा सा पेस्ट लगा दे रहे हैं। उसके बाद में इस पर थोड़ा हीट करेंगे 200 से 250 डिग्री सेल्सियस पर। थोड़ा टाइम हीट करके इसको मूव करा देंगे। ये हमारा हो गया हीट। इसको ठंडा होने देते हैं। उसके बाद इसको लिक्विड डाल के क्लीन कर लेते हैं। क्लीन हो गया हमारा, ठंडा भी हो गया बोर्ड। अब इसको ऑन कर लेते हैं सिम लगा के।
ये सिम हमारा लग गया। उसके बाद इसको पावर सप्लाई से कनेक्ट करके ऑन कर लेते हैं फ़ोन को। ये प्लस को कनेक्ट कर देते हैं, उसके बाद माइनस को। ये सेट हमारा ऑन हो गया। चलिए डेट टाइम कार्ड दे रहे हैं। ये देखिए नेटवर्क खोज रहा है अभी, थोड़ा इंतज़ार करते हैं। ये देखिए एयरटेल का नेटवर्क आ गया, बिल्कुल सही। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको इस चैनल से हेल्प मिला हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।